कि जो तुमको बोले गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सरतन से जुदा। तुम भी बोलो। भगवान राम के को अपमान करने की एक ही सजा, सरधड़ से जुदा। आप जिस देव की पूजा करते हैं उसको बंद करवाने का काम करने वाला देवबंद है। भले ही औरंगजेब और ठरकजेबों ने इनके मंदिरों को तोड़ा है और इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। भव्य राम मंदिर के का प्राण प्रतिष्ठा होता है तो उनके सीने पे गोलियां चलती हैं। हमारे इस्लाम के हिसाब से छप्पन साल के का मर्द जो है वो छह साल की बच्ची से प्यार कर लेता है। ये जितने भी दाढ़ी टोपी लुंगी छाप वाले हैं इनको तो दे दिया है ये मैसेज। ये मुसलमान औरतों के पैर की बेड़ियों को टाइट करने के लिए होता है। मेरे ऊपर एसिड अटैक हुआ, इमाम हसन हुसैन को तो सनातनियों ने नहीं मारा तो वो काफिर कैसे हुआ? अगर बहत्तर फिरका एक दूसरे की जान नहीं ले रहा है तो उसकी वजह है सनातनी। अब हिंदू तो वहां पर वन परसेंट बचे हैं, लेकिन मस्जिदों पे बम फूटते हैं। ओवैसी पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा करके बिरासी पॉइंट सेवन परसेंट सनातनियों का गला रेतने की बात ना ऐलान कर रहा होता। सोच लीजिए, लव अफेयर अगर महिलाएं करेंगी तो बलात्कार जायज है भाई। बहत्तर साल की नन का चर्च के अंदर रेप होता है और पांच बांग्लादेशी करता है। कृष्ण भगवान बांसुरी के लिए जाने जाते थे।
वो सुदर्शन चक्र के लिए भी जाने जाते हैं।
आ।
नमस्कार, the Pooja Singh podcast में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज मेरे पॉडकास्ट के अंदर एक ऐसी खास मेहमान है जो जब बोलती हैं तो अच्छे अच्छों के छक्के छुड़ा देती हैं। एक्टिविस्ट हैं, तेज तर्रार लॉयर हैं, none other than Nazia Elahi Khan. बहुत बहुत स्वागत है आपका नाजिया।
जय जय श्री राम, रमजान मुबारक सबों को। Thank you, thank you so much.
जी, अ, सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी, आप हैं तो दिल्ली से, लेकिन आप वेस्ट बंगाल ज़्यादातर समय रहती हैं, यहाँ पर आती रहती हैं, कोर्ट में प्रैक्टिस करती हैं, तो मैं सोचती हूँ कि वेस्ट बंगाल से ही शुरुआत करते हैं।
बिल्कुल। <laughs>
वेस्ट बंगाल कभी जाना जाता था रविंद्रनाथ टैगोर के लिए, बंकिम के लिए, स्वामी विवेकानंद के लिए, राजा राम मोहन राय के लिए, सुभाष चंद्र बोस के लिए, अब शेख शाहजहां के लिए जाना जाता है। क्या कहोगे आप?
देखिए, स्ट्रैटेजी बहुत पुरानी थी और बंगाल अब सिर्फ शेख शाहजहां जैसे बलात्कारियों के लिए नहीं जाना जा रहा है, बल्कि स्कैम बाजों के लिए जाना जा रहा है, तोलाबाजों के लिए जाना जा रहा है, चोरों के लिए जाना जा रहा है, और ऐसे शिक्षा मंत्री जिनके घर से सेक्स टॉय भी सीज करता है ईडी, जो सत्तर सत्तर साल की उम्र में पांच पांच गर्लफ्रेंड रखते हैं और कोर्ट के डॉक में खड़े होकर के फ्लाइंग किस करते हैं अरेस्ट होने के बाद अपनी गर्लफ्रेंड को, वो भी ड्यूरिंग हियरिंग कोर्ट के अंदर, इन फ्रंट ऑफ जज।
बताइए।
तो मुझे ऐसा लगता है कि पश्चिम बंगाल में हिंदुओं को ख़त्म करने की साजिश तभी हो गई थी जब लेफ्ट को हटा करके ममता की सरकार आने वाली थी, क्योंकि ममता की सरकार आई है लव जिहाद के प्रमोशन से और बलात्कारियों का शेल्टर बन चुकी है, घुसपैठियों का शेल्टर बन चुका है। और आज देखिए 2021 में उनका पैर टूटा था, आज सुबह में उनका माथा फूट गया है। तो
एग्जैक्टली, वही मैं सोच रही थी कि जब इलेक्शन टाइम आते हैं तभी एक्सीडेंट क्यों होते हैं?
अच्छा, ये ये बड़ा कॉमन है। जैसे ही ईडी और सीबीआई का दस्तक आता है दरवाजे पर, एनआईए का दस्तक आता है या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का दस्तक आता है तृणमूल कांग्रेस के नेता मंत्रियों पर, तो वो बीमार हो जाते हैं। और जैसे ही इलेक्शन आता है तो दीदी का कभी पैर टूट जाता है और कभी माथा फूट जाता है। पर होता क्या है ना कि एक बचपन से हम एक कहानी सुनते थे ना, शेर आया शेर आया, और जब शेर आता है तो कोई बचाने नहीं आता है। तो 2021 में लोग सिंपैथी में आ तो गए थे और दान दक्षिणा के तरीके से वोट दे करके उनको जिताया भी गया, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि 2024 के 2024 के लोकसभा इलेक्शन में ये दया दृष्टि का वो, वोट बैंक पर कोई इफेक्ट पड़ेगा।
लेकिन नाज़िया, जहाँ तक मतलब मैं और भी पत्रकारों से बात करती हूँ और भी जो रिपोर्ट्स आती हैं उसमें यह है कि फेयर इलेक्शन वहाँ होते ही नहीं है। फेयर इलेक्शन वहाँ होते ही नहीं है। अभी शुभेंदु अधिकारी ने भी जो है वो फेक वोटर्स के नाम निकाल करके भी जो है वो दिखाए थे। तो वहाँ पर तो आप ये इमेजिन नहीं कर सकते कि मतलब जो टीएमसी के कार्यकर्ता हैं वो लोगों को निकलने के लिए अलाउ करेंगे या वहाँ पर फेयर वोटिंग होने भी देंगे।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखिए, शुभेंदु अधिकारी जी ने आठ लाख बाईस हजार से कुछ आगे या पीछे उन्होंने जाकर के पूरे fake voter ID card election commission के गोद में रख दिया था।
जी जी।
और कहा था कि अभी और लाकर देंगे, लोकसभा इलेक्शन के अनाउंसमेंट से पहले और ला करके देंगे। और बाहर में ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया और कहा कि इसको चेक करो, ये तो फेक है। तो आप सोचो कि सिर्फ थोड़ी सी इंक्वायरी, थोड़ी सी इंक्वायरी शुभेंदु दा ने की है और आठ लाख बाईस हजार से ज्यादा फेक वोटर आईडी कार्ड पकड़ा गया। तो अगर सही से इंक्वायरी हो जाए डिपार्टमेंटल, तो आप सोचो कि मुझे तो लगता है कि 28% या 30% निकल जाएंगे घुसपैठिया फेक वोटर वाले। फेयर इलेक्शन की जहां तक बात है तो लेफ्ट फ्रंट ने 32-36 साल यही लूटपाट करके अपने अपनी सरकार बनाकर रखी थी और सेम सेम रडार पे और सेम रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो कर रही हैं श्रीमती ममता बनर्जी। और जैसे ही ईवीएम मशीन की बात आती है तो वो कहती नहीं ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि क्या होता है पंचायत इलेक्शन में सबने देखा था बॉक्स को पानी में लेकर कोई कूद रहा है, कोई उसको जला रहा है, कोई साड़ी में लपेट कर जा रही है, कोई लुंगी में छुपा कर लेकर जा रहा है, कोई पजामे में लेकर के जा रहा है। तो ये चीज़ करने के लिए श्रीमती ममता बनर्जी हमेशा सेंट्रल गवर्नमेंट और इलेक्शन कमीशन को भी बहुत गलत तरीके से डिफेम और मलाइन कर देती हैं, क्योंकि वो चोरी नहीं कर पाएंगी। अगर फेयर इलेक्शन कराने के लिए केंद्र से से सिक्योरिटी आती है या केंद्र से पुलिस पोस्टिंग होती है तो उसको भी वो पसंद नहीं करती हैं, क्योंकि जीरो ग्राउंड पे 2021 का इलेक्शन मैंने प्रचार किया है और बहुत एक्टिवली प्रचार किया है। 2021 का विधानसभा इलेक्शन पश्चिम बंगाल में आपको आइडिया नहीं होगा कि जो लड़के जो कार्यकर्ता प्रचार करते थे उन सुबह में पेड़ों से उनकी उनका शव मिलता था, उनकी डेड बॉडी मिलती थी और यहाँ पर लिखा होता था कि बीजेपी करोगे तो यही होगा। साठ साल की महिलाओं का पोते के सामने, ग्रैंडसन के सामने रेप किया गया है। पार्क स्ट्रीट में रेप हुआ है, नासिर खान ने किया है सुजट जॉर्डन का, और ममता बनर्जी कहती हैं कि सजी हुई घटना है। बहत्तर साल की नन का चर्च के अंदर रेप होता है और पांच बांग्लादेशी करता है। कालियागंज हांसखाली में बलात्कार होता है छोटी छोटी बच्चियों का। ममता बनर्जी साहिबा महिला होकर के कहती हैं सर पे दुपट्टा रख करके कि नहीं नहीं वो लव अफेयर था इसीलिए बलात्कार हो गया। मतलब सोच लीजिए, लव अफेयर अगर महिलाएं करेंगी तो बलात्कार जायज है भाई, ममता बनर्जी जी के हिसाब से। तो देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि पश्चिम बंगाल के हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, अगर ईसाई अगर अब भी नहीं जागे तो मुझे लगता है कि 2.0 बांग्लादेश बन जाएगा पश्चिम बंगाल। और जिस हिसाब से उनके मंत्री जावेद अहमद खान हैं, खुले आम फरहाद हकीम ने कहा 2021 के विधानसभा इलेक्शन में कि भाई कोलकाता तो मिनी पाकिस्तान है, ये तो उन्होंने खुले आम कहा। और किसको कहा है? पाकिस्तान के रिपोर्टर को कहा है, द डॉन को। और किसको नहीं पता है कि द डॉन किससे टाई अप है? नवाज शरीफ की पार्टी से टाई अप है द डॉन, सबको पता है। तो इसका मतलब साफ होता है कि जिस हिसाब से तृणमूल कांग्रेस पार्टी के अंदर कुछ ऐसे एक आख नेता है जिनका जिनका बाप दादा पेशावर का है पाकिस्तान के, और फरहाद हकीम ऐसे नेता है कि द डॉन के ओनर से भी उनकी पहचान है और पाकिस्तान को खुश करने के लिए वो पश्चिम बंगाल की धरती पर खड़े होकर के पूरी हिम्मत से कहते हैं कि कोलकाता मिनी पाकिस्तान है, और वो अरेस्ट भी नहीं होते हैं एंटी नेशनल स्टेटमेंट पर।
जी, यहाँ पर सेंट्रल एजेंसीज जो है वो कैसे काम कर रही हैं? क्योंकि अगर अगर हम अभी बात करें पंजाब की, इलेक्शंस आने वाले हैं, वहाँ पर फोर्सेस डिप्लॉय कर दी गई हैं। अभी सीए को लेकर के इतना बवाल जो है दिल्ली में मचा था, शाहीन बाग जब हुआ था और अभी भी जब हुआ है केजरीवाल के घर के बाहर, तो पुलिस प्रशासन है, सेंटर फोर्सेस हैं, वो अपना काम हर स्टेट में बराबर तरीके से करती हैं, लेकिन यहाँ पर पश्चिम बंगाल में पॉसिबल क्यों नहीं हो पाता इतना?
देखिए, पश्चिम बंगाल में ना लेफ्ट फ्रंट कभी संविधान मानता था, कानून मानता था, और ना ही श्रीमती ममता बनर्जी सम, ना संविधान मानती हैं ना कानून मानती हैं। जैसे लेफ्ट फ्रंट में की सरकार जब पश्चिम बंगाल में थी तो पुलिस को वर्दी के साथ कैडर बनाया गया था, वैसे ही सेम तृणमूल कांग्रेस पार्टी की सरकार जब आई पश्चिम बंगाल में तो पुलिस को वर्कर, टीएमसी वर्कर बना दिया गया है, वर्दी वाला वर्कर। अब आती है बात, आपने सीएए की बात छेड़ी है तो मैं पूछ, मैं, मुझे भी अजीब लगता है कि लोग, जो हमारी जनता है बड़ी भोली है, और खास करके बिरासी पॉइंट सेवन परसेंट सनातनी तो बड़े भोले हैं, बहुत भोले हैं। वो इसलिए भोले हैं कि ओवैसी सीएए का विरोध नहीं करेगा तो कौन करेगा?
लेकिन मेरे को लगता है सीए से मुसलमानों को कोई लेना देना नहीं है। ये मेरा घर है, मैं किसी को इनवाइट करूं या ना करूं, किसी को आने का घर में अधिकार दूं या ना दूं, अगर किसी और को नहीं इनवाइट कर रहे, नहीं बुला रहे हैं, तो उसमें उसको क्या प्रॉब्लम है? मतलब सीए से मुसलमानों का क्या प्रॉब्लम है?
आपको क्या लगता है कि ओवैसी इस कानून को पढ़ा नहीं होगा?
बिल्कुल डेफिनेटली पढ़ा होगा।
बाहर से, विदेश से पढ़कर आया है भाई, हम तो भारत के डिग्री के साथ है, वो तो विदेश की डिग्रियों के साथ है, बैरिस्टर बोलता है खुद को, तो डेफिनेटली पढ़ा होगा और उसको भी पता होगा, और उसको पता है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट नागरिकता देने की बात कही जा रही है, नागरिकता छीनने की बात नहीं कही, कही जा रही है। पर ओवैसी की टीआरपी क्या है? भड़काऊ भाषण, इसी से वो चैनल्स पर बना रहता है। अब ओवैसी से हम जैसे लोग जब चैनल पर पूछ लेते हैं, आंखों में आंखें डाल करके, कि आपकी पार्टी का नाम पूरा बोलिए और मुस्लिमीन की पार्टी क्यों है, और आप कहते हैं कि भारत सेक्युलर नहीं है, आपको इतनी हिम्मत और आपने अपने आप को इस अथॉरिटी की पोजीशन में डाला कैसे कि आप ये बात कह रहे हैं जिसने ऑल इंडिया मुस्लिमीन इत्तेहादुल बनाया है। मुझे तो ऐसा लगता है किसी आतंकवादी ग्रोह का नाम है उसकी पार्टी का नाम। तो एक मुसलमानों के इत्तेहाद के लिए, मुसलमानों के राइट के लिए एक पार्टी बनी है, और ओवैसी के मंच पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हैं, ओवैसी के मंच पर औरंगजेब जिंदाबाद के नारे लगते हैं, और वो बात कर रहा है कि सीएए नहीं होना चाहिए।
नहीं, सीए से प्रॉब्लम क्या है? मतलब मुस्लिम कम्युनिटी के बहुत से लोग हैं जिनको प्रॉब्लम है कि सीए है, सीए मुसलमानों के साथ जो है अ, अ, ऐसा दुर्व्यवहार किया जा रहा है, उनसे जो सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। मुसलमानों का उसमें कोई लेना देना नहीं है भाई।
देखिए, बहुत क्रिस्टल क्लियर है कि अगर मुसलमानों के साथ सौतेला सौतेला व्यवहार किया जा रहा होता तो बहत्तर फिरका हमारे भारत में सीना चौड़ा कर करके मोदी जी को गालियां ना दे रहा होता, या ओवैसी पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा करके बिरासी पॉइंट सेवन परसेंट सनातनियों का गला रेतने की बात ना ऐलान कर रहा होता। हमारा पा, पाकिस्तान में मैं आपको बताती चलूं, I have data, entire data. Pakistan में आज़ादी के वक्त twenty three point seven percent Hindu और सिख थे, आज कितने परसेंट है? One percent.
अब हिंदू तो वहां पर वन परसेंट बचे हैं, लेकिन मस्जिदों में बम फूटते हैं, मज़ारों में बम फूटते हैं।
वो कौन फोड़ता है?
वो कौन फोड़ता है? शिया सुन्नी को मारता है, सुन्नी शिया को मारता है, अहमदी वहाबी को मारता है, वहाबी अहमदी को मारता है, बरेलवी देवबंदी को मारता है, देवबंदी बरे, बरेलवी को मा, मारता है। आज भारत में अगर बहत्तर फिरका एक दूसरे की जान नहीं ले रहा है तो उसकी वजह है सनातनी, उसकी वजह है यहाँ का संविधान, उसकी वजह है यहाँ का कानून जो नहीं ले रहा है। नहीं तो ये दोनों एक दूसरे को मुसलमान मारे बहत्तर फिरका। आप थोड़ा सा अल कुरान की सूरतों को देखिए। हमें बचपन से सिखाया जाता है कि हिंदुओं को काफिर बोलो। क्यों बोले भाई? मैं तो पूछ मैं तो पूछती हूँ, आंखों में आंखें डाल करके मैं मदनी से पूछ रही हूँ, मैं नाम ले रही हूँ, चलिए मैं मदनी से भी पूछ रही हूँ, मैं बुखारी से भी पूछ रही हूँ, मैं तौकीर से भी पूछ रही हूँ, मैं सलमान से भी पूछ रही हूँ, मैं साजिद रशीदी से भी पूछ रही हूँ, और और जितने भी अपने आप को इस्लाम धर्म के ठेकेदार भारत में रखते बनते हैं, मैं उन तमाम दाढ़ी टोपी वालों से मैं पूछ रही हूँ कि इमाम हसन हुसैन को किसने मारा था? जिसने मारा था उसी को काफिर बोलेंगे। हजरत अली बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो के खाविंद शौहर को किसने मारा था? उनके बगल के नमाजी ने मारा था, तो हम उसको काफिर बोलेंगे। भाई सनातन ने तो मारा नहीं था। हमारे शब्बीर को, हमारे पैगंबरों को, या हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे को, प्यारे नवासे को, इमाम हसन हुसैन को तो सनातनियों ने नहीं मारा, तो वो काफिर कैसे हुआ? जिसने मारा वो काफिर हुआ। अब इसका जवाब देगा नहीं कोई। मैं पूछते रह जाती हूँ, कोई जवाब देना नहीं चाहता है। ओवैसी आंखें मिचका लेता है या तो क्विट कर जाता है चैनल से, मुझे जवाब ही नहीं देता है। मैं तो ये भी पूछती हूँ कि ओवैसी साहब, एक ऐसा इंसिडेंट बताइए जहां पर मंच से आपने और मुसलमान औरतों को शिक्षा देने की बात आपने कही हो, आपने मोदी जी को कहा हो कि पंद्रह मिनट में तय करो कि मुसलमान औरतों को, महिलाओं को IAS, IPS, engineer, doctor, overseer, जज, बैरिस्टर बनाइएगा।
नहीं, लेकिन नाज़िया इसमें बताऊं आपको कि ये तीन तलाक कानून के विरोध में कौन थे? यही लोग थे, ठीक है। अब जब विमेन रिजर्वेशन बिल आया तो उसमें कहते हैं इसमें मुसलमान औरतों को जो है आप रिजर्वेशन दो, तो आप अपनी औरतों को पहले बाहर तो निकलने नहीं दे रहे हैं, उसके बाद आप सोचते हैं कि वो संसद में जा पाएंगी वो।
नहीं, ओवैसी तो कभी नहीं चाहता है कि औरतें संसद में जाएं, औरतें पावरफुल हों, ये तो ओवैसी कभी नहीं चाहता है। आपने उन्नीस सौ चौरासी से हैदराबाद का वो क्षेत्र जो है ओवैसी का अब्बा लिया हुआ था, उसके बाद ओवैसी लेकर के पकड़ के बैठा हुआ है। आप मुझे कोई एक उसके अब्बा से लेकर के उसके जोड़ा ओवैसी तक में आप मुझे बताइए कि उनके मंच पर कोई एक महिला नकाब में ही बैठी हो।
कभी नहीं देखा।
क्योंकि ओवैसी महिला शब्द से ही नफरत करता है
और उन्हीं के नाम पर पॉलिटिक्स
और उन्हीं के नाम पर पॉलिटिक्स और वोट बैंक की राजनीति करता है। आप मेरे साथ हैदराबाद चलिए, आपको मैं मुसलमान औरतों से बैठा करके इंटरव्यू करवाऊंगी, वो कहेगी कि वो लोग ओवैसी को देखना नहीं चाहती है, क्योंकि कोई भी एडुकेशन पर काम, कोई भी एम्पावरमेंट पर, वुमेन एम्पावरमेंट पर काम ओवैसी ने किया ही नहीं। ये मुसलमान औरतें हिजाब में बोलती हैं, बच्चियां बोलती हैं स्कूल की। मैं आपको कोई भी एक स्कूल आप उसके क्षेत्र का आप चूज कर लो, आप मेरे साथ चलो, मैं आपको एकदम एकदम खुले में मैं इंटरव्यू करवा दूंगी और बोलेंगी लड़कियां। तो ओवैसी घिन करता है, नफरत करता है, और खास करके जब वो हम जैसी शिक्षित मुसलमान लड़कियों को देखता है तो उसके दिल में यही आता है कि इसको खत्म कर दो, इसको रहने नहीं दो, क्योंकि ये हमारे मुसलमान बच्चियों को सिखाएगी कि age of puberty is not age of marriage. और वो सिखाता आ रहा है बाप दादा से कि age of puberty is age of marriage. और मेरा कहना है कि ओवैसी साहब, बेटी, मुसलमान बेटियों का सलवार झांकना बंद कर दो, बंद कर दो, सूट नहीं कर रहा।
इतना ब्लंट बोलती हैं तो कभी आपको कोई आके धमकाता भी है, बोलता भी है?
हाँ हाँ, मेरे ऊपर एसिड अटैक हुआ, लेकिन भगवान राम की कृपा बच गई मैं। एक दो ड्रॉप मतलब बहुत दूर से किया गया था तो हल्का छींटा मुझे यहाँ पर और यहाँ पर आया, तो बहुत पुरानी पिक्चर्स देखिएगा तो वो है। तो फिर मैंने उसको सर्जरी करके ठीक करवाया है। और उसके बाद फिर मेरी गाड़ियाँ जलाई गई हैं, मेरी गाड़ियाँ तोड़ी फोड़ी गई हैं, और पश्चिम बंगाल के तो उलबेरिया ग्रामीण एरिया में बहुत बार अटैक हुआ है मेरे ऊपर। उसके बाद अभी हालिया में संदेशख़ाली का जो मैटर हुआ था, तो मैं संदेशख़ाली जा रही थी ऑन the way, जिस हिसाब से हमने हल्द्वानी में और नूह में, मेवात में मुसलमानों के हाथ में पत्थर देखा था, आ, मैंने तो भाई पुलिस के हाथ में संदेशख़ाली में पत्थर देखा। और फिर मेरे ड्राइवर ने कहा कि नहीं दीदी यहाँ से चलिए, नहीं तो आपकी जान को खतरा हो जाएगा। और सबसे बड़ी मुसीबत ये है पश्चिम बंगाल में कि पश्चिम बंगाल को मैं जितनी भी चिट्ठियाँ भेज देती हूँ कि मैं इस ग्राम में मैं विज़िट कर रही हूँ, मुझे सिक्योरिटी दीजिए, वो नहीं देती हैं। तो ये ये सच है। तो काफ़ी काफ़ी मेरे ऊपर अटैक हो चुका है।
मेरे को लगता है कि मतलब muslim कम्युनिटी की बात करें तो फीमेल्स को वहाँ पर ज़्यादा मुखर होना चाहिए, अपने हक के लड़ना चाहिए। मैं एक शो कर रही थी, एक मेरे प्रोग्राम के अंदर एक फीमेल आई थी, तो उन्होंने कहा कि अ, मैंने कंप्लेंट की है, मेरे हस्बैंड ने मुझे हलाला करने के लिए बोला मेरे ससुर के साथ। तो मैंने कहा फिर कह रही मैं हलाला के लिए मान गई, फिर अब मेरे स, मेरा जो पति है वो उसके साथ उसका कुछ डिस्प्यूट हो गया तो फिर उसने दोबारा कंप्लेंट कर दी। मैंने कहा तुमको उस आदमी के साथ जाना ही क्यों है जो तुमको किसी और के साथ जाने को मजबूर करता है, किसी और के साथ सोने को मजबूर करता है, तो प्यार ही क्या, तुमको रहना क्यों है उसके साथ जो तुम हलाला के लिए भी मान गई हो, और जब सब कुछ हो गया उसके बाद तुम पुलिस के पास जा रही हो।
तो मेरे को लगता है कि जो मुस्लिम फीमेल्स हैं उनको भी ज़्यादा अपने बारे में सोचना होगा, ज़्यादा बाहर आना होगा। आप तो क्योंकि आप एक्टिविस्ट हैं, फीमेल्स के लिए आवाज़ उठाती हैं, आपको क्या लगता है कि किस तरीके से क्या कोई माइंडसेट चेंज हुआ है तीन तलाक हटने के बाद, क्या फीमेल्स की सोच बदली है, क्या एप्रिसिएशन मिला है उनको?
देखिए, फीमेल्स मुसलमान महिलाएं अ, अप, अपने आप को आज़ाद देखना चाहती हैं, शिक्षित होना चाहती हैं, पर हर जुमा के खुतबे में जब ये बताया जाता है कि जन ज़र और ज़मीन को छुपा कर रखा जा जाए, औरतों की ज़िम्मेदारियां ये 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 हैं, अपनी बेटियों की जल्दी निकाह कीजिए, हलाला बहुत खूबसूरत चीज़ है, आप मुसलमान लफंदर लौंडे जो है वो चा, चाचा मर जाए तो चाची से शादी कर सकता है, मामा मर जाए तो मामी से शादी कर सकता है। तो ये जो अश्लीलता का बाज़ार हर जुमा के दिन खुतबे में होता है, तो ये किस चीज़ के लिए होता है? ये मुसलमान औरतों के पैर की बेड़ियों को टाइट करने के लिए होता है कि भले ही केंद्र की सरकार एक ऐसी सरकार आई है जो मुसलमान बेटियों को पावरफुल करना चाहती है यूसीसी के माध्यम से, पॉलीगेमी हलाला बंद करके, ट्रिपल तलाक बैन करवा करके, लेकिन मर्दों जाग जाओ मुसलमान, केंद्र की सरकार मुसलमान महिलाओं को पावरफुल करना चाहती है, शिक्षित करना चाहती है। तुम्हारा काम है कि हमारे यहाँ अश्लीलता का बाजार सुनो और घर जा करके उनके का, कान ऐठो और बताओ कि भाई प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छः साल की बच्ची से शादी किया था और उसको खिला पिला करके मोटा किया गया था और मज, मजलिस में हमारी छोटी अम्मी बीबी आयशा को कहा गया था कि माशाअल्लाह बड़ी तंदुरुस्त हो गई हो नौ साल की उम्र में। मेरे हिसाब से मेरी नज़रें नीची होती है जब मुझसे कोई ये पूछता है, मेरे हिसाब से। और रिफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी होता है और this is the high time कि अब इस्लाम में रिफॉर्मेशन की ज़रूरत है। मुसलमान बेटियां रेडी हैं, एम्पावर होने के लिए रेडी हैं, शिक्षित होने के लिए रेडी हैं, ब्लंट होने के लिए रेडी हैं, रोड पर आने के लिए रेडी हैं और यूसीसी के वोटिंग के माध्यम से 62.7% वोटिंग के माध्यम से सपोर्ट करके मुसलमान बेटियों ने एक साइलेंट मैसेज, ये जितने भी दाढ़ी टोपी लुंगी छाप वाले हैं इनको तो दे दिया है ये मैसेज कि ज़्यादा दूर नहीं है जब मुसलमान बेटियां चाहे हिजाब पहन के, चाहे चदरा बुरखा पहन कर, चाहे जीन्स में, लेकिन इन इन इनके खिलाफ तो खड़ी हो जाएंगी।
तो इस बार जो है आपको लगता है कि जो फीमेल महिलाएं हैं, मुस्लिम महिलाएं, वो ज़्यादा तादाद में निकलकर शौहर जो भी बोले, घर वाले जो भी बोले कि मोदी के फेवर में वोट देंगी?
एकदम एग्जैक्टली मैं आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस में बता देती हूँ आपको। आ, मुझे राजस्थान से और इंदौर से, इवन मेरे पास अभी मैसेज भी फ़ोन पर है, एक मैटर आया, तीन तलाक का, और एक मैटर आया है लव जिहाद का। इंदौर का जो मैटर है वो लव जिहाद का है और राजस्थान का जो मैटर है वो तीन तलाक का है। बहुत रोना गाना कर रही है बेचारी औरत। और उसके बाद फिर मैंने कहा कि अपने हस्बैंड को जा कर के बोलो कि मेरी जो काउंसिल है वो चिट्ठी भेज रही हैं योगी जी को, अब फैसला योगी जी करेंगे। आपको पता है वो पैर पकड़ा है अपनी बीवी का, बोला है नहीं मत करो, मत करो। लव जिहाद का जो मैटर आया है बहुत दुखद, मतलब बहुत पेनफुल मैटर है ये। बहुत तीस साल की लड़की है, टीचर है, और उसी स्कूल में एक मौलवी साहब पढ़ाते थे जो पच, पचपन साल के हैं, दाढ़ी वाड़ी वाले, और उनको उस तीस साल की बच्ची से प्यार हो गया। और कुछ इसमें शॉकिंग नहीं है, हमारे इस्लाम के हिसाब से छप्पन साल के का मर्द जो है वो छः साल की बच्ची से प्यार कर लेता है, तो नथिंग इज़ वेरी शॉक्ड। तो वो तीस साल की बच्ची से उसको प्यार हो गया, छप्पन पचास पचपन साल के मर्द को, टीचर को, और अब वो उसको ब्लैकमेल कर रहा है कि मैं तुम्हारी मॉर्फ न्यूड तस्वीरें वायरल करूंगा, तुम मेरे से निकाह करो नहीं तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। फिर मैंने कहा उस बच्ची को कि जाकर बोलो कि नाज़िया इलाही खान जी नोटिस भेजने वाली हैं आपको। फ़ोन ब्लॉक कर दिया है, ऑफ कर दिया है, ट्रेस ही नहीं हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि लड़कियां, बच्चियां, मुसलमान बेटियां और सारे धर्मों की बेटियां पहली बार अपने आप को बहुत सुरक्षित महसूस कर रही हैं। ऐसा लग रहा है कि हमें कोर्ट जा करके ना अपने दर्द को बताने की जरूरत नहीं है, अब इतने लंबे प्रोसेस और प्रक्रिया की जरूरत नहीं है, अब अब तो हम बस नाम लेंगे और काम हो जाएगा।
और काम हो जाए। तो ये कॉन्फिडेंस आया बेसिकली।
बिल्कुल, क्योंकि मैं तो, ज्यादातर तो मैं जीरो ग्राउंड पे होती हूँ। मेरा मेरा नेचर कुछ अजीब है। मुझे अगर अब एक फ़ोन आ जाए कि भाई फलाना मंत्री जी आपसे मिलना चाहते हैं और दूसरे नंबर पे मेरे को फ़ोन आ जाए कि फलाना क्षेत्र में आपको जाना है, मैं वो क्षेत्र जाती हूँ, क्योंकि जो मुझे वहां से मिलता है वो वहां बैठने से नहीं मिलेगा। तो जीरो ग्राउंड पे मुझे काम करने में बड़ा मजा आता है। मैं कभी शहर में अपनी भाषण नहीं देती हूँ, मैं ग्रामीण एरिया में जाकर के अपनी स्पीचेस देती हूँ, क्योंकि वही मुझे अच्छा लगता है।
कभी ऐसा हुआ है कि फीमेल्स ने आपको अपोज भी किया हो? क्योंकि अ, अ, क्योंकि अगर बात करूं मुस्लिम कम्युनिटी की, मतलब आप एक तरफ सनातनी भी बात करती हैं, सनातनी सनातनी होते हैं लेकिन वो कट्टर नहीं होते, वो सबको एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन आ, मुस्लिम महिलाएं भी एक हद तक आ, अगर कहें कि वो अपने धर्म से, अपने घर वालों से प्रभावित रहती, तो क्या कभी आपको उनका भी आ, जो है बैकलैश देखने को मिला कि नहीं हम तो घर वालों की तरफ चलेंगे, ऐसा कभी कुछ हुआ आपके साथ?
देखिए मैं अब जो महिलाएं जो भी मुझसे मिलने के लिए आती हैं, मैं उनको एक चीज़ ज़रूर बता दी।
पहली बात तो उनकी हिम्मत को सलाम करना पड़ेगा जो वो आपसे मिलने आ जाती है।
हाँ हाँ हाँ, आप मेरे चैम्बर आइएगा। मतलब मेरे चैम्बर में ज़्यादातर फाइलें जो हैं वो मुसलमान महिलाओं की ही है और वो बहुत कंफर्ट फील करती हैं मुझसे बात करने में, रो भी लेती हैं, हंस भी लेती हैं, मैं हंसा भी देती हूँ, बहुत कंफर्ट फील करती हैं। तो जितनी भी महिलाएं मेरे पास आती हैं मैं उनको एक चीज़ ज़रूर बताती हूँ और अपनी जितनी भी स्पीचेस हैं मैं उसमें बच्चियों को भी जो अभी जवान हो रही हैं मैं उनको ज़रूर बताती हूँ कि सिर्फ मुसलमान में जिहादी नहीं होता है, आतंकी नहीं होता है, दंगई नहीं होता है, जिहादन भी होती हैं, होती हैं। अब नासिर खान जैसे रिनाउंड बलात्कारी से कोई मुसलमान लड़की निकाह पड़ती है तो वो क्या है, क्या है?
शाइस्ता परवीन भी तो भागी घूम रही है, अतीक अहमद की वाइफ।
मैंने बोला ना आपको। अब एक शेरवानी साहिबा है, पता नहीं रोड छाप शेरवानी साहिबा है, किसी किसी अच्छे शॉपिंग मॉल की तो नहीं लगती हैं मुझे। खुद तो जीन्स और टॉप पहनती हैं पर हिजाब के फेवर में बात करती हैं। भव्य राम मंदिर के का प्राण प्रतिष्ठा होता है तो उनके सीने पे गोलियां चलती हैं, खंजर आते हैं, तो जिहादन होती हैं मुसलमान में। तो ऐसे ऐसे जिहादन से भी हमें बच करके रहना है, संभल के रहना है, आम जो नॉर्मल लड़कियां हैं। और हम जैसे लड़कियों की नज़र उन जिहादन पर भी वैसे ही है जैसे ओवैसी, मदनी और तौकीर पर है, उनकी एक्टिविटीज़ पर पूरा है। और 2024 के लोकसभा इलेक्शन के बाद ऐसी ऐसी जिहादी और जिहादनों के लिए मैं भी एक अपील करना चाह रही हूँ international the honourable Supreme Court of India से लेकर के इंटरनेशनल कोर्ट तक में कि जिस जिस जिहादी और जिहादनों को हमारे भारत में बहुत तकलीफ हो रही है, वो डरे हुए हैं, काइंडली आप कोई भी देश मुसलमान कंट्री आप चूज कर लें और चले जाएं। इवन मैंने कल कहा है पाकिस्तानी चैनल पर कि आप लोग क्यों नहीं ला रहे हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बिल, और एक गैजेट इशू कीजिए, हमारे भारत के गृह मंत्री जी को भेजिए कि गृह मंत्री जी
आपके यहाँ जो माइनॉरिटी है सबको भेज दो।
आपके यहाँ वो माइनॉरिटी जो सिसक रहा है, जो चीख रहा है, जो कह रहा है कि वो बहुत डरा हुआ है, उसको भेज दिया जाए।
हाँ, रो रहा है।
और ओवैसी सबसे ज्यादा चीखता है और ओवैसी का चरित्र और ओवैसी का पिछला हिस्ट्री कौन नहीं जानता है भाई। उसका बाप दादा राजोकार के फौज का फौज बनाया था जो भारत के विरोध में लड़ा था और पाकिस्तान के पक्ष में लड़ा था। और ओवैसी कौन है? वही राजोकार के फौज का आखिरी सिपा सालार है।
आखिरी है, आपने डिक्लेयर कर दिया, इसके बाद कोई चांस नहीं।
हाँ हाँ, होने नहीं देंगे।
जी, ये आप लव जिहाद की बात कर रही हैं, लव जिहाद, लैंड जिहाद, फूड जिहाद, ये इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है? क्योंकि हम मतलब मैं सोशल मीडिया पे बहुत सी चीज़ें हम देखते हैं, कुछ चीज़ें याद भी रहती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं कि मतलब आपके अब खाने के अंदर थूका जा रहा है, मतलब आप मेंटालिटी देख रहे हो किस लेवल पर आप जा कर के कितने नीचे गिर के सोचते हो, जो आप खाने में थूक रहे हो, जो आपको दूसरों को सर्व करना है। हमारे यहाँ तो मतलब ज- अ, सनातन की जो आप बात करती हैं, पहले खिलाया जाता है, पवित्रता का ध्यान रखा जाता है, मेहमानों का ध्यान रखा जाता है, और अगर कोई ग्राहक आता है उसे भगवान स्वरूप माना जाता है। लेकिन वहीं पर ये थूक जिहाद और फूड जिहाद है, वहाँ थूक थूक कर खिला रहे हो, ये ये क्या है ये?
देखिए, मैं बोलूँगी पूजा जी कि हमारे जैसे बहुत लोग चिल्लाते हैं और पाकिस्तान पे क्योंकि मैं बैठती हूँ, कल तो मैं अफगान के एक चैनल पे बैठी थी, अफगानिस्तान के एक चैनल पे बैठी थी, तो उन्होंने कहा कि आप लोग तो कोई मुसलमान नेता ही नहीं देते हैं। मैंने कहा एकदम झूठ बात है भाई। भारत में 1947 से 1977 तक में पांच मुसलमान एजुकेशन मिनिस्टर थे, बना लेते क्यों? लव जिहाद का मतलब सिपा सालार बनाएं, मुसलमान लौंडों को पैंट का जिप खोल करके चलना सिखाएं, पजामे का नाड़ा खोल करके चलना सिखाएं, जहाँ देखते हैं वहीं पकड़ करके बलात्कार कर लेते हैं, और ख़ास करके नॉन मुस्लिम्स की बेटियों के साथ। तो ये जो पांच मुसलमान मंत्री नेहरू जी ने, इंदिरा गांधी जी ने जो बनाया एजुकेशन मंत्री, इन्होंने मुसलमान लौंडों को कभी भी शिक्षा की तरफ रागिब नहीं किया, इन, क्योंकि इन पांच मुसलमान आतंकी मुसलमान मंत्रियों का काम था All India Muslim Personal Law Board बनाएंगे संविधान होते हुए, वक्फ बोर्ड बनाएंगे लैंड माफिया वो भी संविधान होते हुए, हलाल सर्टिफिकेशन बनाएंगे संविधान होते हुए। ये उनकी स्ट्रैटेजी थी। और हज़ारों मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे, उसको उसको सरकार में अफिलिएट करेंगे, ये एक स्ट्रैटेजी थी। क्योंकि वो पांच एजुकेशन मंत्री के समेत कुछ ऐसे कांग्रेसी पुराने नेता हैं जिनको ये बात पता थी कि भारत का सनातनी कभी तो ज़रूर जागेगा, कभी तो ज़रूर जागेगा। भले ही हम इन, हमने इन सनातनियों को गुरुकुल से दूर कर दिया, भले ही हमने इनको इनकी सभ्यता संस्कार से दूर कर दिया है, भले ही औरंगजेब और ठरकजेबों ने इनके मंदिरों को तोड़ा है और इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ये अपने आप में मगन है। लेकिन एक दिन जरूर आएगा कि सनातनी भारत के जागेंगे और तब ये बिल्कुल ये All India Muslim Personal Law Board, ये वक्फ बोर्ड, ये हलाल सर्टिफिकेशन, ये हजारों लाखों मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन ये करेंगे गजवाए हिंद। और हमने सुन लिया अठारह दिन पहले कि दारुल उलूम देवबंद जमात ने गजवाए हिंद बोला। अब देवबंद होता क्या है? आप जिस देव की पूजा करते हैं उसको बंद करवाने का काम करने वाला देवबंद है।
तो इसलिए ये सारी चीजें बनी हैं और इसमें रत्ती बराबर का भी कोई भी इस्लाम से लेना देना नहीं है। आपको क्या लगता है कि ओवैसी जो सर पे टोपी पहन करके घूमता रहता है हर जगह, शेरवानी पहन करके नाचता रहता है सब जगह, वो इस्लामिक बात करता है? इस्लाम में तो अल कुरान में तो 800 बार शिक्षा की बात है। कुरान का पहला वर्ड इकरा का है। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पढ़ना है तो चीन चले जाओ, कभी बोला ओवैसी? और कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि लड़की नहीं पढ़ेगी लड़का पढ़ेगा, कोई डिस्क्रिमिने-, डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, पर ओवैसी तो नहीं बोलता है। तो ये सब अपने अपने टीआरपी के लिए, अपने अपने वोट बैंक के लिए, अपने अपने लैविश लाइफ के लिए ये इस्लाम को सामने में रख करके, इस्लाम के कंधे पर बंदूक चला करके अपना फायदा उठा रहे हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं कर रहे हैं। अल कुरान में कहाँ पर लिखा हुआ है कि भैया तुम all India Muslim personal law board बनाओगे? कहीं पर नहीं लिखा हुआ है भाई, कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है।
लैंड जिहाद की बात करें, ऑल ओवर इंडिया के अंदर लैंड जिहाद एक बहुत बड़ा मसला बना है। हल्द्वानी की भी आपने बात देखी कि हल्द्वानी में किस तरीके से माहौल बिगड़ा था। तो लैंड जिहाद और साथ ही वक्फ बोर्ड, ये मुझे लगता है कि एक दूसरे के साथ पैरेलली चल रहे हैं। दोनों में आपस में लड़ाई भी है कि जिस ज़मीन के ऊपर जो है कब्जा करके मज़ार बना दी गई, मस्जिद बना दी गई, अब वक्फ बोर्ड जो कहता है कि उसको हमारे उसमें अंडर में दे दो। तो ये चीज़ें भी सामने आ रही हैं कि वक्फ बोर्ड की भूमिका अपने आप में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा डाउट है और वक्फ बोर्ड का जो एक्ट है वो अपने आप में ही बहुत कहते हैं कि बेकार जिसे कह सकते हैं कि वो होता है कि मेरी मेरे घर आपके आकर के कहो कि ये मेरा घर है और उसके बाद अब पर्चे मेरे को दिखाने हैं फिर कि कहाँ मैं प्रूफ करती घूमूं कि मेरा घर है कि आपका घूम घर है पर रहेंगी आप आकर के।
देखिए पूजा जी, मैं आपको पहले एक चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि ये जो मज़ार और इमाम बाड़े को वक्फ बोर्ड जो चैलेंज करता है कि ये वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है, हमारे अंडर दे दो, ये वो मज़ार और इमाम बाड़े को सिक्योर करती है, लड़ती नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये आप लोगों को लगता है कि लड़ रहे हैं वो लोग, वो लड़ते नहीं हैं, वो इमामबाड़ा और मज़ार को सिक्योर करते हैं, क्योंकि हम जैसे लोग जब पीआईएल डालते हैं ना सर्वोच्च न्यायपालिका में कि उसका सर्वे होना चाहिए, तो वो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
हम्म।
और वक्फ बोर्ड के पास ऐसे प्रावधान है जो सुप्रीम कोर्ट को भी जाकर बोल देता है कि नहीं ये तो हमारे कोर्ट में होगा, तो वो सिक्योर करता है, वो लड़ता नहीं है।
हाँ।
सिर्फ वो नाक आगे से नहीं पकड़ करके थोड़ा सा घुमा करके पकड़ता है और वो सुप्रीम कोर्ट का जाकर के बोलेगा कोई एएसआई का सर्वे नहीं होगा, ये हमारे कोर्ट में चल रहा है। और आप देखिएगा कि वो सिर्फ चलता रहता है वक्फ बोर्ड में वो केस, वो मज़ारें कभी टूटती नहीं है या वो मज़ारें कभी ख़त्म नहीं होती हैं, बल्कि 10 साल 15 साल 20 साल के बाद आप देखिएगा कि वो और भी आलीशान खूबसूरत बन जाती हैं।
और फिर उससे वो एक कमाई का और आमदनी का जरिया बन जाता है। अजमेर शरीफ क्या है? आप कभी चलिए मेरे साथ, मैं तो बड़ा घूमती फिरती रहती हूँ, ऐसी ऐसी जगहों पे मैं बड़ा जाती हूँ। सबसे पहले तो <coughs> अजमेर शरीफ के अंदर जाते जाते 75% आपका मोलेस्टेशन हो जाएगा, आगे पीछे सब छू लेंगे और कोशिश करते हैं छूने का। अंदर जियारत करने के लिए जाइएगा <coughs> तो जो हरा हरा कपड़ा पहन करके, सर पे टोपी पहन करके बैठा रहता है, मर्द जियारत कराने के लिए लेकर जाता है और भीड़ में ऐसे सटता है, ऐसे सटता है कि कोई शरीफ औरत तो नहीं जा सकती है अजमेर शरीफ। और अजमेर शरीफ 1992 काफ़ी फेमस भी है भाई, उसके अभी भी बलात्कारी जो है वो जेल में है। आपको पता है वो लोग लोगों को कन्विंस कर करके सोने का दरवाज़ा भी दक्षिणा चढ़ाते हैं, चांदी का दरवाज़ा भी वो लोग चढ़वाते हैं, और एक एक मखमल की चादर जो है वो पंद्रह पंद्रह हजार में बेचते हैं और फिर उसको मज़ार पे चढ़ाया जाता है और फिर दस मिनट के बाद ही वो फिर उतर करके आ जाता है मार्केट में कि फिर उसको बेचो।
मार्केट में।
फूल की जो चादर होती है जिसकी कीमत मात्र दो सौ रुपए होगी, वो फूल की चादर हजार रुपए ग्यारह सौ रुपए से नीचे नहीं है। वो वो बाजार है, वो धंधा है कमाई का। आप सोचिए कि जो मुजाबिर बन करके अजमेर शरीफ में बैठा है, वो सुबह के फजर के नमाज से लेकर के रात के बारह बजे तक वो अजमेर शरीफ में बैठा रहता है और वो घर किस गाड़ी से जा रहा होता है? रेंज रोवर से। तो ये कमाई का जरिया है, ये तो धंधा है। इसलिए मैं कहती हूँ कि अभी पचास साल मोदी गवर्नमेंट की जरूरत है, ये सारे लफंदर मुल्ला मौलवी जो ये अश्लीलता का बाजार खोले हैं, जो ये कमाई का धंधा खोले हैं, इनको मैं अपनी आंखों से पढ़ते हुए देखना चाहती हूँ और नौकरी के लाइन में लगते हुए देखना चाहती हूँ।
आपको लगता है कि वो दिन आएगा?
हाँ आएगा, क्योंकि जिस हिसाब से इंटेलेक्चुअल लोग बाहर आए हैं, जिस हिसाब से हम लोग वर्क कर रहे हैं, जिस हिसाब से हम सारी बातों को खोल कर रख रहे हैं, क्योंकि पहले क्या होता था, गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सरतन से जुदा। अब लोग डर गए, नहीं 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 बोलेंगे। सीपी के रोड पर मैंने कहा कि जो तुमको बोले गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सरतन से जुदा, तुम भी बोलो। भगवान राम के को अपमान करने की एक ही सजा, सरधड़ से जुदा, तुम भी बोलो। जैसे मैं अपने अल्लाह के लिए बहुत फर्माबरदार हूं, जैसे मेरे सामने कोई अल्लाह और मेरे प्रॉफिट मोहम्मद की कोई बुराई करेगा तो मेरा खून गर्म हो जाएगा। आपके भगवान राम की कोई बुराई करेगा तो आपका भी तो खून गर्म हो सकता है, क्यों नहीं खून गर्म होता है आपका?
जी सही बात।
तो अगर आप गुस्ताखे रसूल की सजा सुनने की क्षमता रखती हैं तो भगवान राम को कोई अगर बुरा बोले तो बोलने की भी क्षमता आप रखिए।
तो बोलने की भी
और ये तो आपके रिलीजियस किताब ने बताया है।
कृष्ण भगवान बांसुरी के लिए जाने जाते थे, उनकी आ
वो सुदर्शन चक्र के लिए भी जाने जाते हैं कि जहां मोहब्बत की जरूरत हो मोहब्बत करो, जहां युद्ध की जरूरत हो युद्ध करो।
बिल्कुल बिल्कुल, भगवान राम वनवास पे चले जाते हैं भाई। वक्त भी अजीब है, जिस सुबह राज मिलने वाला था उसी सुबह वनवास मिला, लेकिन रावण को तो खत्म किया ना उन्होंने, जरूरत पड़ी तो रावण खत्म हुआ ना। तो मैंने कहा कि एक जान अल्लाह ले या बंदा ले, मैं बोलूंगी। उर्दू में अरबी में जब हम खुदा लिखते हैं ना पूजा जी, तो नुक्ता जब ऊपर होता है तो खुदा होता है और नुक्ता जब नीचे होता है ना तो जुदा हो जाता है। मैं बोल मैं, मैं तो बोल चुकी हूँ, जिसको फतवा जारी करना है करो, जिसको मुझे जो बोलना है बोलो, पर मैं बोलूंगी और अल कुरान की सूरतों के हिसाब से बोलूंगी। मैंने साजिद रशीदी से डायरेक्ट पूछा और ऐसे कई मुल्लाओं से मैंने पूछा है कि कुरान की वो आयत बताओ, वो वर्सेस बताओ, वो सूरह बताओ जिसमें 135 फुट की 72 वर्जिन हूर के बारे में जिक्र है। है ही नहीं,
मैंने सुना था ये,
है ही नहीं। झूठ बोलते हैं ये लोग, क्योंकि इनको पता है कि मुसलमान लौंडों को अगर आप मतलब अश्लीलता वाली बात बोलिएगा ना, ठरकबाजी वाली बात बोलिएगा ना, तो वो आपकी बात सुनेगा,
वो उनको अप्रोच करती है।
वही उनको अट्रैक्ट करती है। देखिए सबसे ज़्यादा पॉर्न मूवी कहाँ देखी जाती है? गूगल में सर्च कीजिए, पाकिस्तान में देखी जाती है। क्या है? इस्लामिक रिपब्लिक देश है। तो इसीलिए बहत्तर वर्जिन हूर का कॉन्सेप्ट निकाला गया कि हम जुमा की नमाज में खुतबे में लौंडों को बताएंगे, अरे अब 135 फुट की होगी, इतनी खूबसूरत होगी, भैया सीढ़ी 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 लगा के चढ़ोगे क्या टिंगू टिंगू से? तो ये सारी चीज़ें इन लोगों ने इसलिए बनाया है।
जी, ये बताइए कि आप ज़्यादातर ग्राउंड ज़ीरो पर रहती हैं, लोगों से इंटरैक्ट करती हैं, योगी जी के लिए लोगों की क्या सोच है, कितना खौफ नजर आता है योगी का?
देखिए मुझे ऐसा लगता है ना कि योगी जी जैसे चीफ मिनिस्टर की पश्चिम बंगाल को ज़रूरत है। यो, योगी मॉडल पश्चिम बंगाल को बहुत ज़रूरत है और भारत में तकरीबन 10-12 चीफ मिनिस्टर तो योगी जैसे होने ही चाहिए। हालांकि अभी हालिया में हमने देखा है, हमने देखा कि ऐसे चेहरे चीफ मिनिस्टर के तौर पर आए हैं जो योगी जी 2.0, 2.
हिमंत बिस्वा शर्मा।
हाँ, और मैं लिटरली हेमंता जी को मैं बहुत, उनको सुनना मैं बहुत पसंद करती हूँ। हालांकि मैं आ, मेरी आइडियल जो है वो सुषमा स्वराज जी हैं, मैं उनको सुनना बचपन से ही, कोई ये नई बात नहीं है, मैं बचपन से ही उनको सुनना बहुत पसंद करती थी और उसके बाद मुझे हेमंता जी को सुनना बहुत पसंद आता है।
यहाँ पर यही मैं बोल रही हूँ कि हेमंता जी ने भी अपने स्टेट में बहुत चीज़ों को कंट्रोल करके रखा है। पश्चिम बंगाल में उतना मुस्लिम नहीं है जितना लक्षद्वीप में है, जितना केरल में है, जितना असम में है, लेकिन सिचुएशन जो है पश्चिम बंगाल की ज़्यादा ख़राब है। बगल में आप हेमंता जी के स्टेट को देख लीजिए, दोनों के लॉ एंड ऑर्डर में बहुत डिफरेंस है।
देखिए पश्चिम बंगाल में अभी भी शरिया लॉ चल रहा है, पश्चिम बंगाल में संविधान नहीं चल रहा है।
लेकिन असम में बाई कार आप जा सकते हैं पश्चिम बंगाल से असम, वहाँ संविधान चलाया जा रहा है, इसलिए वहाँ पर सब कुछ सुकून में है, वहाँ पर सब कुछ बेटर है। पश्चिम बंगाल जिस दिन संविधान से चलने लगेगा उस दिन पश्चिम बंगाल में भी सब कुछ ठीक हो जाएगा। इसलिए तो मैंने कहा कि योगी जी, योगी मॉडल पश्चिम बंगाल को चाहिए ही चाहिए, हर हाल में चाहिए।
चलिए देखते हैं ये पॉसिबल कब हो पाता है। लोकसभा पहले इलेक्शन जो है फेयरली पश्चिम बंगाल में हो जाए, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। नाज़िया जी, आप स्टूडियो में आई, इतनी सारी बात की, बहुत बहुत थैंक यू. आई होप हम जल्दी मिलेंगे और कन्वर्सेशन के लिए और बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इस पॉडकास्ट में आने के लिए।
Thank you, thank you so much, thanks a lot.
चलिए, और इस पॉडकास्ट में इतना ही। आपकी जो भी आपकी सजेशंस हो, जो भी आपकी क्वेरीज हो, जो भी सवाल हो, या नाजिया के लिए जो भी आपका मैसेज हो, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस पॉडकास्ट में इतना ही। नमस्कार।